बाजीगर का मैं किस्सा बताता हूँ आपको। जब सबने मना कर दिया तो हमने बोला कि यार पागल सा लड़का आया है, उसको भी सुना लेते हैं। शाहरुख खान ने कहा कि भाई मुझे कल तक का टाइम दीजिए।
अगर Kamaal R Khan किसी एक्टर्स को पसंद करते हैं, ये बहुत बड़ा A plus B plus C plus तो आप देते रहते हैं, लेकिन ऐसे कुछ तीन स्टार हैं जो आपको, जो जिनके बारे में सुन के आप चौंक गए हैं पिछले तीन चार साल में कि आपको कहीं लगा नहीं था। एक तो मैं मानता हूं, हम सब मानते हैं Ayushmann Khurrana कहां से आ गया, बट इसके बाद इ- आ, क्या है रीजन आपको लगता है कि आयुष्मान के स्टारडम का, मतलब अब जो फिल्म ठीक ठाक भी हो अच्छी भी हो कोई फर्क नहीं पड़ता, इशू बेस्ड हो मजेदार हो, सारी फिल्में चल रही, कैसे?
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, जब शाहरुख खान साहब आए तो वो टीवी करते थे और उस वक्त आमिर खान, संजय दत्त, सलमान खान, ये सब लोग स्टार बन चुके थे।
जी।
तो उन्होंने बहुत सारी फिल्मों को ओके किया जिनको ये नहीं कर रहे थे, जैसे डर थी, बाजीगर थी।
करेक्ट,
बाजीगर का मैं किस्सा बताता हूँ आपको। मुझे रॉबिन भट्ट साहब ने बताया था, उन्होंने वो फिल्म लिखी थी कि जब सबने मना कर दिया तो हमने बोला कि यार एक पागल सा लड़का आया है, उसको भी सुना लेते हैं।
अच्छा।
तो शाहरुख खान को सुनाया। शाहरुख खान ने कहा कि भाई मुझे कल तक का टाइम दीजिए। बोला, दूसरे दिन उसने कहा कि भाई अ, मुझे आपसे मिलना है। और हम सब लोग फिर मिले, प्रोड्यूसर, डायरेक्टर, मैं, हम सब लोग थे। तो उसने कहा कि भाई जो स्क्रिप्ट आपने मुझे सुनाई है, अगर आप यही फिल्म बनाएंगे तो मैं फिल्म कर रहा हूँ, बट अगर आपने कुछ भी चेंज किया तो फिर मैं फिल्म छोड़ दूंगा, बीच में ही छोड़ दूंगा।
अच्छा।
कल को आपको ये ना लगे कि यार ये तो विलन है और नहीं यार इसको चेंज कर लेते हैं, इसको ये कर देते हैं, इसको पॉजिटिव कर देते हैं, इसको हीरो बना देते हैं, ये नहीं होगा, यही फिल्म बनेगी।
हाँ।
तो बोला हम भी घबरा गए।
हाँ।
तो फिर हमने कहा यार तू हमें दो दिन का टाइम दे सोचने का।
हाँ।
तो बोला दो दिन तक हमने सोचा और हमने बोला भाई ठीक है यही बनाते हैं। तो फाइनली हम सब ने कहा भाई बना रहे हैं। तो उसने वो फिल्म की और वो फिल्म ब्लॉकबस्टर थी।
तो उसका रीजन यही है कि Ayushmann also similar.
Exactly, Ayushmann is doing same thing कि जो स्क्रिप्ट्स को बाकी स्टार समझते हैं नहीं यार, यार मैं लड़की क्यों बनूंगा, मैं लड़की की तरह क्यों बोलूंगा, यार ये क्या है, उसको वो कर रहा है।